साहस शोर्य और पराक्रम का के सर्या रंग शांती सोहार्द्र अमन का श्वेत वर्ण उर्वर्ता पवित्रता सम्रिध्य की हरित द्युति ये तीनों जैसे ही एक साथ आते हैं हर भारतिय के मन में एक जलतरंग सी वज़ उठती है फिर चाहे वो भारतवासी दुनिया के किसी भी कोने में क्यों ना बसता हो भारत ने तो सदा से सारे संसार को अपना परिवार माना है तब ही तो हजारों वर्षों पहले हमारे रिशियों ने कहा था वसुधैव कुटुम्ब कम अगर हम विश्व की विभिन पुरातन संस्कृतियों के इतिहास को देखें तो पाएंगे कि कुछ खास है कि हस्ती मिटती नहीं हमारी सदियों रहा है दुश्मन दौए जमा हमारा सारे जहां से अच्छा हिंदोस्ता हमारा सारे जहां से अच्छा हिंदोस्ता हमारा कि पर एक देश होता क्या है क्या केवल एक भूखन जमीन का एक तुकड़ा या उस देश में बसे लोग उनकी सभ्यता, संस्कृति, संस्कार, उनके मूल्य और विश्वास अगर हम भारत के मूल तत्व को खोजे तो मिलता है सत्य, अहिंसा, प्रेन, सहिश्नुता, सवहार्द्र, साहस और सत्याग्रह तभी तो यदि कोई एक व्यक्ति हमारे भारत का प्रतिन धित्व करता है, तो वे हैं हमारे राश्ट्रुपिता, हमारे बापू, महात्मा गांधी जिनके बारे में महान वेग्याने काइंस्टीन ने कहा था, आने वाली नसले इस बात पर विश्वास ही नहीं करेंगी, कि महात्मा गांधी जैसा कोई हाड मास का मानव सच मुझ कभी था राश्ट्रुपिता, महात्मा गांधी ने अहिंसा और सत्याग रहसे आजादी की लड़ाई लड़ी, तो देश के कोने कोने में आजादी के अंगिनत दीवानों ने, क्रांतिकारियों ने आजादी का अलख जगाया उनके साहस्त्याग और बलिदान से जिस स्वतंत्र राश्ट्र का जन्म हुआ, उस भारत गणराज्य की रक्षा करते हुए, हमारी तीनों सशस्त्र सेनाओ के जवानों ने भी कुर्बानिया दी है उन्ही बलिदानों को नमन करने के लिए चिररिणी राश्ट्र ने बनाया है राश्ट्रिय समर्समारक, जहां आजादी से अब तक शहीद हुए हर जवान का नाम प्रस्तर पर उकेरा गया है बीच में स्थित हैं अमर चक्र, वीर्ता चक्र, त्याग चक्र वर रक्षक चक्र नाम के चार चक्र जिनके उपर शान से खड़ा है एक विजय स्तंब जिसके अंदर दिन राज जलती रहती है एक अखंड अमर जवान जियोती सीमाओं पर सुरक्षा के साथ ही आज भारत का सामर्थ्य हर क्षेत्र में लगातार बढ़ रहा है और एक नए भारत आत्म निर्भर भारत का उदय हो रहा है आज कोटी कोटी भारतवासी देश को आत्म निर्भर बनाने के लिए सबका प्रयास के मंत्र के साथ अपना योगदान दे रहे है अब वैक्सीन से वायू यान तक तमदार रोकेटों से युद्ध पोतों तक खेती से उद्यम तक शिक्षा से कारुबार तक हमारे वैज्ञानिक विशेशग्य नमाचार करता अपनी असीम ख्षमता के उपयोग से देश में नित नई समाधान देकर लोगों का जीवन आसान बना रहे है आज हमारा देश एक स्वतंत्र राष्ट होने के 75 साल पूरे कर अपने अम्रित वर्ष में प्रवेश कर चुका है यह आजादी का अम्रित महोत्सव हम सब के लिए एक अनुष्ठान का महोर्त है 75 वर्षों में सारी कठिनाईयों के बावजूद जो दूरियां हमने नापी हैं जो उचाईयां हमने चुई हैं आज उनका उल्लास पूर्ण उत्सव भी हमें मनाना है और आगे एक नए इंडिया को बनाने के लिए नई उपलब्धियों, सफलताओं, योजनाओं का संकल्प भी हमें उठाना है इस अनूठे, अनूखे, अनमोल, अनंत सफर में अगर कोई हमारा सहारा है, हमारा धुरुवतारा है हमारा कुतुब नमा, हमारा प्रकाश स्तंब, हमारा आलोकित आकाश दीप है, तो वो है हमारा तिरंगा जिसके तीन रंग सदा हमें प्रोग साहित करते, अनेकता में एकता का सबक सिखाते और देश प्रेम में सदा तत पर सदा आगे रहने का मार्ग दिखाते हैं आज आईए हम सब मिलकर फिर से अपने राश्ट्र धवज को प्रणाम करें और शपत ले अपने देश के लिए कुछ कर गुजरने की वंदन करें हम सब अपनी भारत मां का और एक समवेद स्वर में कहें वंदे मातरम वंदे मातरम वंदे मातरम वंदे मातरम झाल झाल झाल